आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
The main osmoticum in guard cell is, पूछा गया है कि गार्ड में जो मेन ऑस्मोटिकम पाया जाता है वो क्या होता है। तो बेसिकली guard सेल में जो मेन ऑस्मोटिकम पाया जाता है वो होता है पोटेशियम का। पोटेशियम का इसीलिए ही क्योंकि यहाँ पे ऑस्मोटिकम का मतलब होता है कि जो Osmotic प्रेशर होता है विद इन द सेल. और अगर देखा जाए तो जो guard cells होता है वो पोटेशियम के प्रेजेंट रहने पे क्या होता है कि guard cells जो हैं वो ओपन रहते हैं, वाइड ओपन रहते हैं ड्यूरिंग द डे टाइम, और जिसकी वजह से क्या होता है कि स्टोमाटल पोर जो है वो खुलते हैं और वहीं से क्या होता है कि फोटोसिंथेसिस जो है उसका काम पूरी तरीके से खत्म हो पाता है। लेकिन वही क्या होता है कि जब पोटेशियम जो है ये लो होता है, यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं पोटेशियम हाई है, और पोटेशियम जब लो होता है तब क्या होता है कि गार्ड सेल को पोटेशियम जो है वो ट्रिगर करता है क्लोज होने के लिए, और जैसे ही गार्ड सेल क्लोज होते हैं तो ये कंडीशन होता है नाइट कंडीशन, और जिसमें फोटोसिंथेसिस जो है वो नहीं पाया जाता है। तो इसीलिए हम लोग लिख सकते हैं जो आयन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है Osmotic बैलेंस करने के लिए गार्ड सेल में वो होता है हमारा पोटेशियम, और इसीलिए हम लोग सेकेंड ऑप्शन पोटेशियम को टिक कर लेंगे, वही हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। बाकी सारे जो यहाँ पे आयंस है वो करेक्ट नहीं है, इसलिए हम लोग उसे टिक नहीं करेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।